Good morning students, LAKSHYA में आप सभी का स्वागत है। मैं आज आप लोगों को RMS value of AC quantities पे लेक्चर दे रहा हूँ और इस लेक्चर को ध्यान से सुनिए। ये एग्जाम का एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत बार आया हुआ ये क्वेश्चन है। अगर आप इसको छोड़ते हैं तो मैं बोलूँगा मैं दुनिया का सबसे बड़ा बेवकूफ़ इंसान होऊँगा, आप नहीं मैं, क्योंकि मैं आपको बता रहा हूँ। और अगर आप इसको नहीं पढ़ते हैं और एग्जाम में छूट जाता है तो मैं दुनिया का सबसे बड़ा बेवकूफ़ बन जाऊँगा। चलिए तो टॉपिक पे बात करते हैं। हमारी वैल्यू है, हमारा टॉपिक है आरएमएस वैल्यू। आरएमएस, पहले तो आरएमएस का फुल फॉर्म, ठीक है। आरएमएस का फुल फॉर्म होता है रूट मीन स्क्वायर। चलिए फुल फॉर्म लिखते हैं पहले, रूट मीन स्क्वायर, ठीक। क्या लिखना है हमें, यहाँ लिखिएगा root, root mean, root mean square value, root mean square value, root mean square value, RMS value क्या है, रूट मीन स्क्वायर वैल्यू। अब आरएमएस वैल्यू क्या है, ठीक है। अब इसमें तीन शब्द हैं, अगर मैं देखूँ तो लास्ट तीसरा शब्द वैल्यू के पहले, वैल्यू के पहले स्क्वायर दिखाई दे रहा है, हाँ सर, उसके बाद मीन दिखाई दे रहा है, उसके बाद रूट दिखाई दे रहा है। तीनों मैथमेटिकल टर्म है, तीनों अलग-अलग होता है। स्क्वायर अलग होता है, मीन अलग होता है, रूट अलग होता है। स्क्वायर अलग होता है, मीन अलग होता है, रूट अलग होता है, ठीक। Okay, root mean square value, root mean square value. अब ये क्या होता है पहले इसको समझते हैं। रूट मीन स्क्वायर वैल्यू, मैंने जो डेफिनेशन लिखा है ये लगता है पहले से लिखा हुआ था, हाँ जी, ये डी एथी में, ये एवरेज वैल्यू में भी था, हाँ, तो उसमें और इसमें, इसलिए मैं नहीं मिटाया क्योंकि इसमें एक माइनर सा एक शब्द चेंज कर देने से आरएमएस वैल्यू का डेफिनेशन हो जाता है। जैसे उसमें मैंने बोला था आर, उसमें मैंने लिखा था डीसी यानी, अ, average value of an AC quantity represented by direct current, same था, which will transfer the same amount of charge यहां लिखा हुआ था। अरे पिछला वाला लेक्चर में देखो, ठीक है, सेम अमाउंट ऑफ चार्ज लिखा हुआ था एवरेज वैल्यू में। यहाँ सेम अमाउंट ऑफ चार्ज नहीं होगा, यहाँ सेम अमाउंट ऑफ हीट होगा। बस हीट शब्द यहाँ डाल देने से पूरा डेफिनेशन सेम हो गया, डेफिनेशन मतलब आरएमएस वैल्यू का हो गया। बस इतना ही सर, हाँ हाँ इतना ही। तो एक लड़का बोला तो याद हो जाएगा। अरे याद होने से अच्छा समझना है यार, ठीक, यही तो दिक्कत होता है। हम लोग ना, हम लोग शॉर्टकट भागना चाहते हैं। हम अपने समय में भी ऐसे ही करते थे जैसे तुम कर रहे हो। अच्छा ठीक है, याद बात हो गया, इसमें चार्ज को हीट कर दो, तो समझोगे ना तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। यही मैं आपको बार बार समझाना चाहता हूँ, क्योंकि ये आगे चल के लंबी दूरी तक जाने वाले हम लोग हैं, अभी बहुत आगे कंपटीशन फेस करना है, तो हमें समझदारी होनी चाहिए। क्यों पढ़ते हैं सर, एग्जाम में लिखा गया पास हो गया, छोड़िए ना हटाइए। तो वैसे में आप अपना ही अपने पैर पे कुल्हाड़ी मार रहे हैं।
चलिए टॉपिक पे बात करते हैं। अच्छा, तो क्या बोला, सेम अमाउंट ऑफ हीट। सब समझ में नहीं आया तो थोड़ा समझाइए ना। यहाँ देखिए एक रेसिस्टेंस लीजिए और यहाँ एक डीसी सर्किट लीजिए। डीसी सर्किट इसमें भी बोल रहा है, ये रेसिस्टेंस आर है तो इसमें करंट फ्लो करेगा आई, एकदम फ्लो करेगा सर, वोल्टेज है वी और रेसिस्टेंस है आर, और सेम यहाँ पर एक वही रेसिस्टेंस लेंगे और यहाँ पर हम लोग लेंगे एसी सर्किट, ठीक, ये एसी सर्किट हुआ और ये है एसी सर्किट को वोल्टेज वी से इसको भी डिनोट कर रहे हैं, यहाँ पर करंट आई आएगा और रेसिस्टेंस आर, तो यहाँ पर हीट जनरेट होगा और यहाँ पर हीट जनरेट होगा, दोनों का ही टाइम दोनों का सेम लेंगे, टाइम बराबर दोनों का टी वन टाइम ले लेते हैं, टी बराबर इसका भी टाइम टी वन, दोनों के टाइम सेम होंगे। तो यहाँ पर जो अमाउंट हीट होगा, amount of, amount, amount of heat, amount of heat in AC circuit, AC circuit, AC circuit में जितना हीट अमाउंट होगा उसी तरह से यहाँ भी होगा। Amount, amount of heat, amount of heat in DC circuit, DC circuit, amount of heat in AC circuit is equal to amount of heat in DC circuit, ठीक, amount of heat in AC circuit बराबर amount of heat in DC circuit, ठीक है, दोनों के एम हीट, दोनों में हीट सेम सेम जनरेट होंगे। तो हीट को प्रोड्यूस करने के लिए, प्रोड्यूस नहीं, हीट को कैलकुलेट करने के लिए हम लोग, हीट को जानने के लिए हम लोग यहाँ पर आरएमएस वैल्यू लेके आए। सर हीट को क्यों जानेंगे? अरे नहीं सुनो बताता हूँ, हम लोग के घर में जो एसी आता है ना वो फ्लैक्चुएट करते रहता है, ऐसे ऐसे, अरे ऐसे ऐसे नहीं यार सुनो, कभी ज़्यादा होता है कभी कम होता है, अरे एक बार ऐसे घुमा और एक बार ऐसे घुमा, तो डायरेक्शन बताए थे आपको, और ज-, मैंने वैल्यू भी घटते बढ़ते रहता है, कभी जीरो एक दो तीन चार पाँच छः सात दो सौ बीस, फिर घटते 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 वोल्टेज कम हो गया, फिर बढ़ गया, तो वोल्टेज बढ़ेगा तो हीट भी बढ़ेगा, हीट भी कम होगा। यस, तो हमें एग्जैक्ट पता नहीं चलता है कि हीट कितना बढ़ा कितना निकला, तो हीट को कैलकुलेट करने के लिए हम लोग आरएमएस वैल्यू का कैलकुलेशन करते हैं। यस सर ठीक है, फिर वही बात है, एक पूरा साइकिल है आपके सामने, देख लीजिए कैसे आप कैलकुलेट करेंगे इसका। तो अब कभी भी इस तरह का चीज़ आएगा, ठीक है, तो पहले इतना तो नोट कर लीजिए अच्छे से। ये हो गया डेफिनेशन हो गया, इसे आई, इसे, इसके, इसको कैसे डिनोट करते हैं लिख देना, एक पॉइंट देख लीजिए। It is denoted by, it is, it is denoted by, it is denoted, denoted by I R M S ऐसे दिखाते हैं, या आई ए सी भी बोलते हैं इसको, ये ए सी के लिए निकल रहा है, आई ए सी या आई आर एम एस भी बोलते हैं। चलिए यहाँ तक आप नोट कर सकते हैं।
आइए इसके कैलकुलेशन पे चलते हैं। इसके कैलकुलेशन पे चलेंगे तो आप देखेंगे कि ये मैंने एक वेवफॉर्म बनाया है, वन साइकिल है, टू पाई है, पहले से जानते हैं आप इसमें। तो आरएमएस वैल्यू निकालने के लिए कभी भी किसी का भी आरएमएस वैल्यू एक साइकिल का निकलता है, एवरेज का भी निकलता था, लेकिन एवरेज में क्या होता था कि दोनों प्लस माइनस होने के कारण जीरो हो जाएगा, लेकिन नहीं, यहाँ पर तो हम लोग पूरा साइकिल का लेके चल सकते हैं। चलिए, तो इसका कभी भी I R M S निकालेंगे एक साइकिल का, तो I R M S का फॉर्मूला आज के बाद याद रखिएगा, या इसी को आई ए सी बोलते हैं बाबू। इसका फॉर्मूला क्या होगा? इसका फॉर्मूला होगा, ध्यान दीजिएगा, इसका जो फॉर्मूला होगा सुनिएगा क्या फॉर्मूला होगा। बोलता है, ठीक है, सबसे पहले तो इधर से आओ, इधर से क्या लिखा, स्क्वायर मीन रूट, स्क्वायर लाओ, किसका, तो जो करंट फ्लो कर रहा है। करंट कौन फ्लो कर रहा है, तो आई फ्लो कर रहा है, तो I current का पहले स्क्वायर करेंगे। हाँ सर, पहले कर दिए, आपने कहा मैंने कर दिया। सबसे पहले स्क्वायर करो जी, सबसे पहले क्या करना है, स्क्वायर करो, स्क्वायर कर दिए। फिर बोलता है मीन, मीन माने माध्य, माध्य माने औसत, क्या क्या बोले, मीन, मीन माने माध्य, माध्य माने औसत। फिर से सुनो, मीन, मीन माने माध्य, माध्य माने औसत, औसत निकालेंगे। औसत अभी सिखाए थे, सभी संख्याओं का जोड़, तो एक पूरा साइकिल है तो जीरो से लेके टू पाई, एक साइकिल का जीरो से लेके टू पाई, जीरो से लेके टू पाई एक साइकिल लेना है, और यहाँ लिख देना है डी ओमेगा टी, तो सभी संख्याओं का जोड़ हुआ बटा कुल संख्या से भागा दीजिएगा, नहीं यहाँ से यहाँ तक का वैल्यू टू पाई से भागा देंगे सर। हाँ सही है। अरे समझ में आया? नहीं आया सर समझ में, कोई बात नहीं, थोड़ी देर बाद समझेंगे। रूट, रूट, रूट डालने के लिए रूट, अरे रूट नहीं जानता है, क्या बात करता है, तो रूट नहीं जानता है, रूट नहीं जानेगा तो फिर हम कैसे बात करेंगे। रूट ऐसा नहीं होता है, देखो तो एकदम होता है सर, रूट पढ़े तो हैं, यस रूट डाल दीजिए, ठीक, रूट डाल दिए, ठीक है। अब ये जो रूट डाले, अब इसी को सॉल्व कर दीजिए, कंप्लीट आपका आरएमएस वैल्यू निकल जाएगा। चलें सॉल्व करें, यस सर। अगर आपको समझ में नहीं आया तो एक बार रिवाइंड कीजिए, रिवाइंड कीजिए, फिर से देखिए, आप देखिएगा समझ में आ जाएगा। चलिए अब निकालते हैं इसका R M S, R M S value, इधर I R M S लिखा हुआ है। सबसे पहले आई, आई का मान पुट कीजिए सर। देखिए यहाँ से रूट अंडर डालेंगे और देखिए क्या होगा, यहाँ हो जाएगा इंटीग्रेशन जीरो से लेकर के टू पाई, और देखिएगा आई का मान I M sine omega T होगा जी, I M sine omega T D omega T divided by कितना जी, टू पाई। रुको, अरे रुको, इसका स्क्वायर करोगे कि नहीं करोगे? स्क्वायर है ना जी, आई का मान I M sine omega T हुआ, और यहाँ हो जाएगा टू पाई। हाँ सर, अब इसको गुना आगे और सॉल्व कीजिए। देखिए रुकिएगा, आराम से चलिए, हड़बड़ा के मत भागिएगा। एकदम एगो लड़का ऐसा कूद के भागा जैसे लगता है कि उसको, ठीक है, आ, देख लेते हैं रिकॉर्डिंग, हाँ ठीक है, तो भागा कि वो पता नहीं चला उसको कहाँ जल्दी जल्दी में सब गलती करके चला आया। तो देखो सुनो, यहाँ पर यहाँ इंटीग्रेशन जीरो से लेके टू पाई, ठीक है, यहाँ हो जाएगा I am का स्क्वायर, I am का square sine square omega T उसके बाद लिखेंगे डी ओमेगा टी, अब पूरा में लिखाएगा, अब बटा टू पाई तो है ही है, टू पाई रहेगा सर। चलिए ठीक, अब आइए यहाँ तक। अब चलिए इसी को मैं कॉपी कर लेता हूँ, देखता हूँ कॉपी उधर जाएगा कि नहीं जाता, हमको पता नहीं है इसमें, फिर भी चेक करने में क्या जाता है। यहाँ से नहीं जाएगा लगता है, इतना ही दूर है, अगले बोर्ड में नहीं जाना है। ठीक है, यहाँ से कॉपी के लिए कोई ऑप्शन नहीं आ रहा है। चलिए ठीक है, नेक्स्ट नहीं आ रहा है तो कोई बात नहीं। ठीक है, आता तो हम उसको कॉपी वॉपी कर लेते हैं, तो कॉपी नहीं है, नहीं है, नहीं है, नहीं है। और मैं देखो, तो मैं देखो, नहीं छोड़ो हटाओ, ठीक कोई बात नहीं, पेज में जाओ ना, ऐसा याद तो रहेगा ही हमें। चलो नेक्स्ट पेज में जाते हैं, क्या है नेक्स्ट पेज में बताऊँ। देखिए नेक्स्ट पेज में क्या होगा, हम लोग बना रहे थे आई ए सी या आई आर एम एस बराबर, कहाँ तक आया था बाबू, तो देखो यहाँ लिखे थे रूट अंडर चल रहा था, यस रूट अंडर चल रहा था, इंटीग्रेशन था जीरो से लेके टू पाई, आप लिखे थे I am का whole square sine square omega T d omega T divided by कितना हो जाएगा पाई, टू पाई ना जी, यस सर। ये भी रूट में आएगा बाबू, ध्यान रखना, ठीक, ये भी रूट में आएगा, ठीक। अब आइए चलिए यहाँ से सॉल्व करते हैं। इसमें देखो I am square बटा टू पाई बाहर निकल जाएगा, तो यहाँ से लिखेंगे आई ए सी बराबर, ठीक है, या I R M S बराबर, देखो आई रूट अंडर में सब है ही, अभी मत रूट अंडर हटाओ, यहाँ से लिखेंगे I am का स्क्वायर बटा टू पाई, है ना, और बचा इंटीग्रेशन जीरो से लेके two pi sine square omega T d omega T. चलिए सर काफ़ी हद तक बाहर निकल रहा है। अब इसको थोड़ा तोड़ देते हैं, तोड़िए, इंटीग्रेशन करते हैं। इंटीग्रेशन कीजिएगा तो कैसा दिखेगा, देखिएगा I am का स्क्वायर बटा में टू पाई इंटू इसका इंटीग्रेशन करते हैं, पहले इसको तोड़ेंगे त्रिकोणमिति में, जीरो से लेके two pi sine square omega T. Sine theta का फॉर्मूला हो, फॉर्मूला क्या होता है बाबू, वन माइनस क्या होता है देख लो, one minus cos two omega T, one minus cos two omega T by two, यहाँ डी ओमेगा टी हुआ।
हुआ ना, cos two omega t by two, ये फॉर्मूला होता है। चलिए अब इसको तोड़िए, दो भाग में तोड़ते हैं, एकदम बच्चा जैसा ले जा रहे हैं आपको। अब उसके बाद भी नहीं बनाइएगा तो हम उसको यही बोलेंगे I M square by two pi, ठीक है। यहाँ तोड़ेंगे, इसको बिग ब्रैकेट कर दीजिए और इसको तोड़िए ऐसे, जीरो से लेके two pi one by two d omega t, फिर माइनस, इसमें यहाँ से जीरो से लेके टू पाई अलग अलग कर दिए बाबू, ठीक है, cos two omega t d omega t, bracket close कर देंगे यहाँ पर, और ये रूट यहाँ तक चला गया। अब एक एक करके हम लोग इसका अगला स्टेप, अब देखिए यहाँ ऐसे रूट अंदर तो लगेगा ही। अब आइए देखिए I am का स्क्वायर बटा टू पाई, ठीक, इंटीग्रेशन करते हैं, सॉल्व करेंगे तो देखिए omega one by two omega t होगा, होगा ना, one by two omega t होगा। और इसमें जो लिमिट होगा वो लिमिट दीजिए आप, देखिए लिमिट कहाँ से कहाँ तक जाएगा, जीरो से लेकर टू पाई तक, ठीक, माइनस का साइन है, माइनस का साइन दीजिए यहाँ से यहाँ तक, cos two omega t d omega t, cos two omega t d omega t, cos का इंटीग्रेशन साइन होता है ना, यहाँ लिखेंगे sine two omega t by two होगा, ओमेगा टी के साथ टू लगा हुआ है, हाँ जी, ओमेगा टी के साथ टू लगा हुआ तो बाई टू होगा, डिवाइडेड बाय, ठीक है, हो गया यहाँ तक। लिमिट कहाँ से कहाँ तक, जीरो से लेकर के टू पाई तक, हाँ सर जीरो से लेकर टू पाई तक, देखो कहीं लिखने में गलती तो नहीं हो गया, टू पाई, ठीक, ओके, चलिए यहाँ तक हो गया। अब बड़ा ब्रैकेट बंद कर देते हैं, यहाँ तक ठीक है। अब एक एक करके लिमिट पुट करेंगे, चलिए आराम से लिमिट पुट करते हैं, चलिए लिमिट पुट करते हैं बाबू, आइए यहाँ तक रूट अंडर लगाएंगे। अब देखिए यहाँ हो जाएगा कितना, I am का स्क्वायर बटा two pi integration half omega t two pi, पहले टू पाई स्क्वायर जीरो तो हो जाएगा कितना, एक बटा दो into two pi minus zero bracket closed, फिर माइनस है तो माइनस देंगे। अब आइए इसमें अपर लिमिट लोअर लिमिट, तो देखिएगा अपर लिमिट में क्या पुट कर रहे हैं, कितना हो जाएगा, sine sine two omega t के जगह two pi into two pi बटा टू, ठीक। उसके बाद अपर लिमिट हो गया बाबू minus lower limit, lower limit कितना है जीरो, तो हो जाएगा साइन जीरो, साइन जीरो बटा टू ब्रैकेट क्लोज्ड, ये लाइन इधर तक और बड़ी ब्रैकेट बंद। अब मान निकालो, देखो धीरे धीरे ले जा रहे हैं और आराम से ले जा रहे हैं, कोई नहीं कि हम बना दिए और बोलोगे सर कि आप बना के लिख दिए, हम लोग को समझ ही में नहीं आया। I M square by two pi, ठीक है, बिग ब्रैकेट। अब देखो इसको कटोगे तो कट जाएगा, यहाँ कितना बचेगा पाई, है ना, माइनस साइन टू टू ज़ा फोर पाई, चार पाई का मान होता है ज़ीरो। तो इसे पता चलता है सर आपको, आप बोलेंगे सर कैलकुलेटर, अरे वो भी ठीक है, यहाँ देखो ना जाके एक दो तीन चार, ये हो गया पाई, टू पाई, तीन पाई, चार पाई, चार पाई यहाँ आ रहा है देखो तो ये इसका मान जीरो है, ये अक्ष, ये अक्ष पे जीरो होता है, इसलिए चार पाई जीरो, जीरो, जीरो पे भी जीरो, ये जीरो है, दोनों का मान जीरो, तो यहाँ हो जाएगा माइनस जीरो माइनस जीरो, लो ब्रैकेट बंद, मान गया सर, खोदा पहाड़ निकली चोहिया, हाँ जी, आई एवरेज और आई ए सी बराबर, यहाँ कितना रूट अंडर रहने देंगे, I am का स्क्वायर बटा में टू पाई इंटू, ठीक है बच्चा पाई खाली, पाई, पाई से पाई खत्म हो गया बच्चा, ठीक है। अब बच्चा तुम्हारे पास आई एवरेज और आई ए सी बराबर आई बाहर निकलेगा तो हो जाएगा I am बटा रूट टू, I am बटा रूट टू, यही ना आया, yes sir, I M by root two आपका आंसर हो जाएगा। इसको मिटा देते हैं हम लोग, ठीक, ये हमारे किसी काम का नहीं है। यस सर, तो हमारे पास आंसर कितना आएगा, I am by root two. अब इसी को किताबों में देखिए कैसे लिखा था, आई एवरेज और आई आई ए सी बराबर वन बाई टू अलग कीजिए सर, वन बाई टू अलग कीजिए, one by two, one by root two अलग कीजिए और I am अलग कीजिए। तो भाई वन बाई रूट टू का मान कितना होगा, zero point seven zero seven है ना, zero point seven zero seven सही है। वन बाई रूट टू का मान zero point seven zero seven और I am है तो I am लिख देंगे, ये हो गया, ठीक है। ये तो आर एम एस वैल्यू निकल गया। तो इसी तरीके से एवरेज वैल्यू जहां हम लोग डिफाइन किए थे वहां पर आर एम एस वैल्यू भी डिफाइन कर सकते हैं, यस कर सकते हैं sir, average value R M S value दोनों डिफाइन कर सकते हैं। तो आप इसको नोट कर सकते हैं, अच्छे से नोट कीजिए, बढ़िया से नोट कीजिए, एकदम एकदम धीरे धीरे बनाइए, कोई हड़बड़ाने की बात इसमें है नहीं। एक बार स्लो हो गया फिर फास्ट, फिर फास्ट, अपने आप फास्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए तो इस लेक्चर में इतना ही रखेंगे। अगले वाले लेक्चर में हम लोग फॉर्म इसके इसे कुछ रिलेशन रिलेटिव इससे रिलेटेड कुछ आ, हम लोग फार्मूला जानेंगे, form factor, crest factor, peak factor, ये सब जानेंगे और उसके बाद और न्यूमेरिकल बनाएंगे इस पर, फिर हम लोग एसी सर्किट पे एंटर करेंगे। चलिए तो इस लेक्चर में इतना ही, थैंक यू।